और आँखों के सामने पापा को पीट पीट के मारा तरप तरप के मारा आँखों के सामने। रड लेकर मारा भाई को तरवाल से।
बिहार में आजकल जो है जान की कोई कीमत नहीं रह गई है। मतलब अगर छोटी मोटी लड़ाई हो रही है वहाँ भी आ, कोई भी किसी का जान आसानी से ले लेते हैं और पुलिस प्रशासन जो है आ, उतना एक्टिव से काम नहीं कर पाती है। दरअसल मामला है Jokihat प्रखंड के बागमारा गांव का सिमरिया पंचायत है और यहाँ पे जो है आ, एक बच्चों की लड़ाई थी। बच्चों की लड़ाई के बीच में एक व्यक्ति की जान चली जाती है। मतलब आपस में इस तरह से लोग लड़ जाते हैं कि एक दूसरे की जान ले लेते हैं। इस वक्त हमारे साथ जो उस घटना में प्रत्यक्ष रूप से मौजूद थे वे हैं इस वक्त हमारे साथ। इधर आइए। तेरह तारीख तेरह तारीख की घटना है और अब तक जो है किसी भी आरोपी की गिरफ्तारी अब तक हुई नहीं है। और ये, ये पूरे ये गाँव ये घर है लगभग पचास वर्षीय कितना कितना उम्र था उसका?
पचपन पचास।
आप इधर आइए ना, कहाँ जा रहे हैं आप?
हमारे लोग का मोड़
ले रहे हैं अंदर, इधर इधर आइए, इधर आइए। उस घटना के दौरान जब मारपीट हो रही थी तब आप मौजूद थे?
हम्म। हाँ मौजूद थे हम।
अच्छा बताइए।
वहाँ पे मौजूद थे। उसका बाद ये आया कि हम सोए हुए थे।
लाइव अब नहीं कीजिए आप लोग।
उसका वाइफ बोला कि हसरी हो रहा है।
हाँ ठीक।
हसरी आया उसका बाद दौड़ का हम आए वो लोग जो मरा है वो छोड़ा रहा था।
अच्छा।
वो छोड़ा रहा था। उसका बाद वो लोग एक आदमी आया इनूस नाम के कहा कि एक बैग मारो। उसका इनूस नाम से आया उसका बोला कि मारो। एक बैग लट वहाँ से बजरने लगा। बजरने लगा जो ये है शाहजाद को चार पॉइंट डंडा लगा उसका वो जो सर में मारने लगा हाथ से उसको हम बचाए। हाथ से बचाए यहाँ पे सर का पूरा लगा और थोड़ा सा जो यहाँ पे एक इंची गहराई उसका हो चुका है वहाँ पे सर में लग गया मतलब कोना लगा। कोना लगा जो इरशाद था उसको यहाँ पे ये लगा बड़ा मोटका ये ठोकना दो तीन दो तीन लट लगा उसका दो लट सर में लगा। उसका वो दौड़ का आया यहाँ पे दौड़ का यहाँ पे आया यहाँ पे पानी पिया वो एक बंदा एक बंदा पानी पिया पिया उसका बाद थोड़ा बहुत ऐसे अस्थिर होने लगा। उसका फिर वो लोग जैसे शाहजाद को ब्लेड आ रहा था बहुत ज़्यादा उसमें हम तौलिया बांध दिए बांध दिया। फिर वो लोग दोबारा वो लोग उधर से लट लेके सब आदमी आने लगा काफ़ी। उसका बाद हम कहे कि हम लट अब उठा लो ये नहीं इसका ये गलती हो गया इसका बच्चे सब बोला क्या ये चाचा बचाओ सब आदमी फिर हसरी हो रहा है। उसका यहाँ से दौड़ के गए हम वहाँ पे मुजफ्फर भी था सब आदमी वहाँ पे छोड़ा था। उसका लास्ट टाइम हम कहे कि तस्पूल कभी भी मारने लगा उसका हमने कहा एक टुकड़ा मार के दिखाओ आप लड़ हम लोग उठा लेंगे वहाँ लाश पड़ा हुआ है तुम लोग फिर आते हो लड़ाई करने लगे तब वो लोग पीछे हटा।
चलिए देखिए कि किस तरह से जो है आम आदमी की जान आज जान की कोई कीमत नहीं रह गई है। मृतक इरशाद की बेटी है, इनके अब्बू को जो है मार दिया गया। आप समझ सकते हैं कि आ, मतलब इनके आंखों के सामने मारा गया। ये जो लड़की है इनके आंखों के सामने उनके आ, पिता को मार दिया गया। तो मतलब मतलब समझिए कि किसी के आ, अब्बू को अगर उनके आंखों के सामने मार दिया जाए तो उन पर क्या बीतेगा, इस बात से आप समझ सकते हैं। क्या हुआ था उस दिन, कैसे कैसे जो है मार दिया, क्या हुआ?
तो हमको घिसिया कर ले ले जाने लगा अपने घर जबैत करने के लिए हमको ले गया। तो हम हाथ झिकार कर अपने घर आए यहाँ पे। तो उन लोग सारे परिवार पापा को मारते यहाँ पे। पापा चौक पे थे, पापा चौक पे थे। हम आए, हम मम्मी को कहे, मम्मी वो लोग ऐसा करता है मेरे साथ। मम्मी वहाँ गया ना, कहा मम्मी काहे ऐसा करते हो? तो मम्मी को उसका हम औहद का भाई दोनों ठो मारने लगा, बेटा पुतोह सभी लोग मारने लगा। तो मम्मी को लेकर हम लोग घर आए। घर आए, पापा चौक से घर घर आए तो पापा बोला क्या हुआ? हम लोग का पापा कुछ नहीं हुआ। तो मेरा बहन का ऐसा ऐसा हुआ है, मम्मी को मारा है। तो हम पापा बोला क्या छोड़ो हटाओ, मामा है कुछ नहीं होगा। तो पापा आए, पानी बोला क्या नाश्ता लाओ। हम लोग पानी ले गए, पानी ले गए थे। तो पापा बोला नाश्ता लाओ। द्वार गए पेशाब करने के लिए, पूरा खानदान आके पीछे से पापा को पकड़ लिया और आँखों के सामने पापा को पीट पीट के मारा, तरफ तरफ के मारा, आँखों के सामने रड लेकर मारा, भाई को तरवाल से माथा फोड़ दिया।
इरशाद जी आपके भाई थे, तो क्या अब तक इस केस का क्या स्टेटस है?
हाँ।
अब तक किसी लोगों की गिरफ्तारी हुई?
ये नहीं
क्योंकि चश्मे कई चश्मदीद हैं जिनके आंखों के सामने मारा गया है।
हमारे सामने मारा गया सर, कोई नहीं आया। हम बारह बाबू के पास गए कि बारह घंटा सर हो गया, ये चौबीस घंटा अभी तक कोई फरियाद लेने वाला नहीं है कि कल का ही मरा हुआ लाश ना आप लोग प्लॉट पे गए ना कुछ, उसके बाद नहीं आया।
हाँ।
हम लोग जा के शाहनवाज को फ़ोन किए कि सर जी ऐसे ऐसी बात हुआ, हमारा भाई इंतकाल हो गया, मर्डर हो गया, ला पोस्टमार्टम करके लाए, अभी तक कोई पुलिस वाले जांच में नहीं आया। और हम लोग पुलिस वाले को कहे तो उसका आदमी क्या बोला, थानादार को हम पैकेट में खरीद रखे हैं।
अच्छा।
तब उसके बाद मोहित भाई ने उसको कहा, तब उन्होंने पुलिस वाले को, तब वहाँ से आया।
अच्छा, मंत्री जी को फ़ोन किए तब पुलिस वाला आया।
सर जमीन हाँ हाँ तब आया। मोहित भाई भी फ़ोन किया, हम भी किए, तब आया।
अच्छा अच्छा, तो अब क्या किसी कोई आरोपी की गिरफ्तारी हुई कुछ तो?
नहीं, कोई गिरफ्तारी नहीं हुई अभी तक, कोई गिरफ्तारी नहीं हुई।
अच्छा।
यहाँ जब उसमें आया, उसका आदम, अपना आदमी पुलिस वाले को पीछे पीछे दौड़ने में भीड़ लगा करके उसको भगा दिया कल।
हाँ, आप समझ सकते हैं कि मृतक इरशाद की पत्नी बोलने की स्थिति में नहीं है, बेवा बेवा हो चुकी है और जो बच्चे हैं वो यतीम हो गया है। मतलब घर के जो मुखिया थे वे अब इस दुनिया में नहीं है और लोगों के सामने में उसको मारा गया है। तो इसी बात से समझिए कि आखिर हमारा समाज किधर जा रहा है और पुलिस प्रशासन आखिर अब तक किसी की गिरफ्तारी क्यों नहीं की है।